इस वीडियों करेंगे आइंटो 311 के नेक्स टॉपिक तमबाक्रु की सुन्डे या जिसे टिबैको गाटरुबिलर कहा जाता है देखें कि इसका जो ग्लासिक पीशिन अगो क्या रहता है और लेप्डॉक्टरा और फाम्ले नॉक्टरी से प्रिवां करते हैं यह यह जो सुन्दी होती है और अगर जिन्स पीशिए साइंटिफिक में की बात करें तो स्पोडोक्टेरा लेटुरा साइंटिफिक में जिसे त्वाक्वीुणे और होस प्लत के बाते हैं तो हुस्ट्ट्वां मिन होण है और होस्ट्तके ज sus paycheck शिबेयर आदे में के लगा जुन्दे के बाते घृष्ट में म मिलता है लेकिन इसका गय को ऐसका बेर वह उत्रप्थे पाइब पहाओड दियारा वाहाओ आधित पाया जाते हैं इसकी जोटा को लिधिट इसकी जो गिडार रवस्था या जिसे कहते हैं यह जो खोती हो जो घडारी होती है, यह जो खुमदिया होती है जुरूर से छुमदिके मुख में पत्यों के निशूज को खाती है, जिसके पत्यों को बौध अधिक हानी पहुंचती है और चिंक पूरा रूप से रिकसी तो जाती है तो इस अलग अलग फैल जाती है और पत्यों को काड़ कर इंगो डैमेज कर देती है और यह क्या करती है रात के डमिय रात की ताइम ने अधिक सकरिया रहती है जो गुजराद है गुजराद में तबाख की जो खेती होते हैं उसमें अबाउट स्टी पाइंट परशंट तरका डामेज इस इंसेक्ट वारा होता है और उत्री भारत में जो गुपी की पत्तियां उसके अंदर ये छेत करके उसको खाती है कभी-कभी ऐसी काडिशन के हो जा ये इसकी तवस्था है देखिए एक ऐसे पत्तियों के ओपर एगलें की हुई है और ये इसका जो आप देख रहे हैं ये इसका कैटरपिलर है और ये कैटरपिलर ही जो फसल को डामेज करता है और ये इसका क्या अडल्ट मोथ होता है इसको शलप करते हैं अडल्ट मोथ और यह क्या हैं लीफ के ओपर यह एग लें की नहीं है गना एक देन लारवा देन यूपा देन एलाइट इसमें सीकमस गदख लग निखा हुआ है इसेज एषी सी सी इन दिस ठीन डाइफ साइसे के च्वादिलि है अजर्वाइस आप इसे डाया कर लेजिए एग लेंग एक लहीं के बाद से किन जो फेज है इसकी लार्वाई है जिसको कटर फिले रुकाजत है सुन्दी अगडार भी कहते हैं घर्डवान इसका इसका प्युपाइड लास्ट इस अजट ने खिकते हैं हम इसकी लाइफिस ट्रिया इसका लाइफ साइकिल कितना होता है कैसा होता है कि इस्टेज़ेश पाई जाती है जा या क्या-क्या जो स्टीजिज है या फॉसल को टाइम रेज़ करती हैं लाइफ साइपक्री में नार्वाप लुका और अजल्ट पाया जाता है एक्टी बात करें तो यह जो इंसेक्ट है वे पूरे साली एक्टिव रहते हैं और इसके जो इंसेक्ट है अडल्ट है वो रात के टाइम में निकलते हैं और कॉपुलेशन के बाद जो फीमेल इंसेक्ट होती है वो लगपक 500 एग्स चुकोमल पतियां होती है उस पर ग्रुप के ग्रुप में देती है और जो एग्स के समोह होते हैं वो पूरे जो ग्रुप होते हैं वो पूरे रंगे बालों से ढखे रहते हैं और वैग एचिंग जो टाइम है क्टर तरक भूरे दिन में पतकर फूबते हैं कि अजर एक तंग कितना रहता है थी तू फाइफ़ दें स्टार्टिंग में क्या रूप में रहते हैं और वात में जब बढ़ें चायां ढ़ेत दिखाए रहती है लगबग 30 mm लंबी रहती है इसकी चरीड के दोनों और पीच पर एक यहलो ख लर्ग की लाइन होती है और एक घहरे बीले रंग की लाइन शरीड की दिछले भाग पर पाय जाती है यह इसकी क्या होँ यह सारे के जो सामरे से दिखाए देते हैं वो इसके मॉर्फोलोजिकल करेक्टर और सुन्डी अवस्था जो होती है वो 15 से 10 दिनकी होती है क्रिमिः कुःष यायश कम आवस्था है कि रखते हैं ह्यों जो मिट्टी का कोकूम अंदर चली जाते हैं जो कुपवा होता है यह गहरे बुरे रंगा होता है और यह वस्था 9 to 14 days की रहती है जब कि जो सर्दियां होती है यह गंटर सीसें जब होता है तो यह कुपवा वस्था है क्रीमी कोश वस्था है यह लगवग 30 days की हो जाती है तो यह अपनी पहले भी इसे की लाइबिस्ट्री में देखा कुछ इसे परताले भी ऐसा होता है कि टपरेचर वारिएशन के कारण जैसे टपरेचर वारी करता है वैसे इनकी जो रवल्मेंट की स्टेज है उसकी टाइमिंग भी चेंज हो जाती है रूज की पहले की पहले में दिखाते था किसीमें एधगेर टाइमिंग्म में जैने होता है किने क Dual in देशन के फीत पोका वह सथिए तो इस परकाल यह अलग अलग टाइनिंग मौज जाती है और प Alm 7 तैनल यह से ही यह ताइमिक चेंज हो सकती है नेक्स बात करते हैं इसके प्रोड की जो लगबग 22 मिलिमेटर लंबा होता है और इसके अगली जोड़ी पंग पर गहरे बुरे रंग के उठते हैं जिन पर आड़ी तीची सफेद लाइंस बनी होती है और जब कि पिछले जो पंग हैं के वो वाइट कणर के लुड़ाते हैं और जब ये प्रोड निकलते हैं किस से फ्लेपा से ब्रूड निकलते हैं तो उसके बाद यह लगबग 17-10 तक ही जीवित रहते हैं और पूरी लाइफ साइकिल है वो थर्टी फूर से लेकर 75 देज की रहती है और एक साल में कितनी जनरेशन देते हैं साथ से आर्ट दुरियां कम्प्लीट मेटा मॉर्फोसी स्काया जाता है अब देखते हैं कि फर्स स्टेज एग कि एक स्टेज का लार्वा यह जिसको गिडार यह सुंडी कहते हैं और प्युक्त से ग्रोज करके एडल्ट बनता है ने जो इसका जो कंट्रोल है और कि परकार किया जाता है या जो इसका मैनेज़मेंट कैसे कर सकते हैं तो जब स्टार्टिंग से जो होते हैं जब यह सुन दिया या यह जो गिडार है यह सुमू में रहते हैं तो उनको इकठा करके अमनस्ट कर सकते हैं और कार्बोरेल डस्ट मालत पर छिड़काव कर सकते हैं और इसका जो नेक्शल आनीज हैं जो उसकी क्रिमिकोर्ष या इसके सुंड़ी पर प्रजी भी होते हैं उनका प्रयोग कर्फिय भी इनकी संख्या को आप नियंत्रण में रख सकते हैं नेक्स सेकते हैं आलू की सुंड़ी या प्रटेटो ट्यूबर मोथ मैं आप पहले वीडियो में पता चुते हैं कि मोथ कौन से होते हैं या शल्प या मौथ देखने को बटरफ्लाई जाज से होते हैं बच यह मोशली क्या होते हैं राद के टाइम अक्टेव रहते हैं और ला अच्छा नाइचा या जुरूर नाइचा उसके आसपास भी हमें दिखा दे जाता हैं आलो की सुंड़े ही बात करते हैं सबसे पहले इसके ग्लासिफिकेशन की तो यह है और लेक्टोक्ट्रा और फैमिली इसकी है ग्लेसिटी और इसकी जब साइंटिफिक नेम या इसके इसकी बात करें तो थोरी प्याएं उपर फुलेल। फिथोरिए मिया इसका साइन्टिक नीम या जीनस पीशिस हुता है। जिकरें तो अलो के साथ टमाटर बेहंगन और तबाको भी इसके पोस्ट रहते हैं नेक दर्शिबूशन तो पहाड़ी भागों को छोड़ कर जो इ इंडिया में या भारतवर्श में यह लगदख सभी परदेशों में पाया जाता है और बात करें तो इडिया के लावची ऑस्ट्रेलिया पूर्वी दीप स्मूब फ्रांस न्यूजिलेंट अमेरिका और हवाई दीप में भी इसका जो वित्रण पाया जाता है यहीं stars कि कौन सी स्टेज है जो । इसकेमारे है में सैज्ट्रेज देर इसकी आपको डिखाएई देरिया Başते है यह हमारे पर पास 파स्त है यह हमारे पास सेकेंडव वस्ता है तो देखने में कितनी खतरनाक से दिखाई देखने में कितनी वास्ता में आटेक करने वाले हो देखिए इसका पूर्शन बड़ी अग्रेसिव से दिखाई दे रही है जो ऑज स्टेज से द्र जारतं है किसे कर दोरा यहां वान बीडिया ने क precisa फॉकूर्शन दिखाई है जो में राखिए होगा की तेज में होड़ान जुक्त पार्स इसके लाज्टेज ना से कि वानकोध एंड़ी इसआड जैने मेंHar देखते हैं किस बर्काढम है काट चुमस करते हैं या कबल फस्छ नोह को नुकसान पहुंचाते हैं। आइप यह बुखांग और मुखांग को काटने मुखार reasons को एक पहुत काट सब्सक्याहन चुब सकते हैं। अलों के खेतों में भी नुकसान पेंक आते हैं heid a करकेν बंदार ग्रह में डालते है यह खेतों के और दो में दिख्लिप में रोल对 presence सबसे पहने यह मत्यासिरा के सारे कुमर्चायों रहा रही सब्सक्राइल करें और तनों में सुरंग बना लेती है और फिर पत्तियों को खाकर नस्ट कर देती है और जो अंदर अलू होते हैं खेट के अंदर अलू के अंदर यह छेट करके गूज जाती है और उसका सारा गूदा खाकर नस्ट कर देती है जिससे अलू के अंदर सणांत पैदा हो जाती है अगर आपने वास्ते में कभी देखा उस आलू काड़ को तो उसके अंदर लारवा या वू सुंडी अवस्था मिल जाती है बहुत बार ऐसा होता है जो तो करते हैं कि अलू फड़ा हुआ आ गया या अलू खराब आ गया तो बूस अलू के अंदर लट या यह लारवा यह मिल जाता है तो यह जर्नल से चीचे हैं लाइफ में बहुतार इसी एक्जामिल है कि अपने आज पास ही आप देख रहते हों बड़ कंडिशन से रखिया है कि हम लोग इसको पहर नहीं करते हैं देखते हैं कभी क्यों हम लोगों को लगता है कि इस प्रिमालेश की हमें जरूरत नहीं होती इसमें से आदे से ज्यादा पैस्ट ऐसे हैं जो आप अपने सराउंडिंग देख सकते हैं तो अब इनकी क्या होती है जब इनको फेवरेबल कंडिशन मिलती है तो इनकी सख्या में बहुत ज़्यादा वरत्य होती है और यह 70% तक फेवल को डामेज कर देते हैं और जिसे ज होते हैं और नए वो दोबारा बोने के लिए बचते हैं अलू की स्टैपर क्या हो जाता है कि काले रंग की और उन्हें घाव जाते हैं और ब्रक्टिरियो और फंजाई का भी तक्षित हो जाता है और आलू सड़ने लग जाता है और अगर बंढारित ग्रह में या जो गुदाम या जो स्टोर है जिसमें आलू को रखा हुआ है वहाँ पर ऐसे कंडिशन हो जाती है तो आलू या उस बंढार ग्रह में बहुत अध क्यों नहीं प्याइर जाता है पहाडए सेतरों और सेतरों अपन नहीं पाइस अन्हें च्म होता है इस इसलिए बहु नहीं पाल पैएचल के कंडिशन होता है और चनल रहत है और लो प्रहाड़ों पर इस इंसेप्ट का लाइफ साइकल नहीं होता है इस कारण यह अलो को जब स्टोर किया जाता है तो जिसे कहते हैं पर उसे प्रिजर्व किया जाता है ताकि ज्रूरत आने पर उसको हम यूज कर सकते हैं नेट दिखते हैं इसके हम लाइफ इस्ट्रे के लाइफ इस्ट्रे में आपको पहले बता चुकिए हो कितनी स्टेज़ पाई जाती हैं चारह उसने हैं फरस्ट की बात करें एक तो एक जो फिमेल इंसेक्ट आप पॉपुलिशन के बाद जो निच्छे की पतियों होती हैं उन का खेट में करें लीव्स पर करती हैं और अगर अब स्टूर की आप नहीं बंडारं ड्रे की बात करें तो यह इंसेक्ट जो आलो के उपर बट्सनी बनी होती छूटी छूटी जूटी गिनीश कलर किया जिस होगते हैं इसके उपर आंख हैना जनरल लाइविन मुसको आंख क्ञें हो ठिक ठिक ततक ये अंडाकार होते हैं और हैे कि अधी सब्सक्राइब के इसंच की जाते हैं और फार से अंछ की कुट रगजिया में हाच की किरिया हो जाती है और अंडे फूट कर सुन्डी सेवराइब है कि उसमें तेंपरेटर उसके अनुपूल होता है तो अगर टेंपरेटर नहीं जाता है तो उसकी जो लाइफ है वो नहीं चल दी नेक्स दीत आज इसकी सुन्डी अवस्थ है सुन्डी जब निकलती है एक से तो 1.5 mm लबी होती है और वाइल के उसका सिर्ग होते हैं पीछे आपने डायरा में देखे हैं कि उसका जो हैड है वो ब्लैक अलर का होते हैं और और ये क्या करती है पत्तियों में टहनयों में आलों में छेर बना कर सुरंग बनाकर आशलो कर देती हैं और फोक्ला कर देती हैzin लाइफ में पांच बार निल्वोचन के रहा होती है और पूरर विक्सी दोने पर ही है 22 mm लंबी हो जाती है और इसका जो कलर है वो खलका हो जाता है पीट पर इसकी पीली लंबी रेखाएं या लाइन्स दिखाई देती है पूरी बॉडिक पर कंटी का है फावजा दिया तो यह 10 से 20 डेज में पूरा लूप से डिक्सीत हो जाती है और प्यूपा में बदलने से पहले यह सुरंग से बाहर आ जाते हैं नेक्स देखते हैं हम इसकी प्यूपा फॉंग या क्रिमी कोश कैसे होता है और प्यूपा में बदलने के लिए या प्यूपा बनाने के लिए यह पूरे करकड या पत्तियों के धेर के नीचे चले जाती है और बुदामों में आलों के नीचे भूली या मिट्टी में चले जाती है और यह मटमेले रंग का टिग्ड एम अबलंबा कोपून बना लेती हैं और उसके अंदर यह कोशा वस्था में बदल जाती है और कोपून के अंदर यह बुरे रंग की लगवग 6.5 लंग लंबी और 2.5 लंग चोड़ी हो जाती है और यह जो फ्यूपर स्टेज है वो 7-10 डेज की रहती है फ्यूपर स्टेज कितने डेज की रहती है इसके बाद एडल्ट इंसेक्ट भारा जाता है ब्राउन कलर करें और 6 marc और इसका जो बिंग की बहुते हैं और इसके नंतीनियों वो धागे जैसी बहुत खंड़े हैं चोंटीनिया वो धागे जैसी बहुत खंड़े होती हैं और इसके अगले पंख पर जहां तहां काले धब्बे मिनते हैं और पिछले किरारों पर लंबे बूरे रहं के पाल पाये जाते हैं कि और रात्री जरूते हैं और प्रकाष की और लाइट अट्रेक्ट होते हैं तो इसको मार के लाइट रचांड सकते हैं यह देखी इनने कंप्लीट माता मॉर्फोस इस पाया जाता है और जुबुरी लाइफ है वह 31-36 दिन में पुरा साइकल कंप्लीट हो जाता है एक साल में चैसे आर्ट इंडिशन मनती हैं तो यह हमारी फर्स स्टेज देन यह सेकेंड थर्ड स्टेज मनती है फ्युक्पा एंड यह फोर स्टेज तो यह जो चार स्टेज़ नहीं है जो लाइफ है यह पूरी 21 से 36 दिन में यह पूरा साइकल कंप्लीट हो जाता है इसका कंड्रूल का मनेजमेंट कैसे किया सकता है इसके जब कंड्रूल की बात किते हैं तो म couchya करना है jest यह जो खराब आलोऑउच चीक्रू और इसको अलग कर देते हैं और शक्रिबंट को नहींässट का उप्षन हमारे पास म線ेजमेंट के लिए कि आलू को जब बालू में रखते हैं या उसके उपर रेट की 2.5 cm मोटी परत बिछाने चाहिए जिससे जो फीमेल इंसेक्ट है वो आलू के उपर अंडे नहीं परते हैं और बूने से पहले जो बीज वाले अलू को थोड़ी देर दूद में सुखा कर उसकी बुवाई करने चाहिए और अगर अलू के खेट में प्रबोब दिखाई देता है तो थायोडान 35 EC की एक लिटर मात्रा 750 ml साथ सो पचास लिटर पानी में मिलाकर खोदों पर प्रती हक्टर दर्की से अच्छे काव करना चाहिए और अलू जब खोद लेते हैं तो उसको खोदने के बाद खुले में नहीं छोड़ना चाहिए उन्हें तुरंती बोर्यों में भड़कर के लिए कर देती है और अलू के लिए जो बीज रखा जाता है उसमें 1.5 किलोग्राम माला की अंडस को प्रती में ट्रिप्टन के हिसाब से मिलाकर रखना चाहिए और हम इसके नाच्रोल आनिमीज को भी इसकी सग्या को कंट्रोल करने के लिए यूज कर सकते हैं